A heat pump provides 3 into ten power four kilojoule per hour to a to maintain a dwelling at 23 degree Celsius on a day when the outside temperature is 0 degree Celsius. कह रहा है कि heat pump जो है वह क्या कर रहा है कि three into ten power four kilo joule per hour, इतना किलो जूल जो होता है three into ten power four kilo joule per hour heat provide कर रहा है ड्वेलिंग जो आपका रूम है उसको कितना 23 डिग्री टेम्परेचर पे मेंटेन रखने के लिए, ठीक है, इतना हीट प्रोवाइड करना ताकि जो आपका रूम जो होता है, आपका ड्वेलिंग जो है, ड्वेल जो है वो आपका 23 डिग्री सेल्सियस पे, twenty, 23 डिग्री सेल्सियस पे मेंटेन रहे। On a day when the outside temperature, जबकि जो आपका आउटसाइड टेम्परेचर कितना है, 0 डिग्री सेल्सियस है। The power input to the heat pump is 4 kilowatt, और आपके रूम को three into ten power four kilo joule per hour heat देने के लिए और 23 डिग्री टेम्परेचर पे मेंटेन रखने के लिए आपको जो होता है वर्क प्रोवाइड करना पड़ा है, पावर जो होता है आपको heat pump को प्रोवाइड इनपुट देनी पड़ रही है वह 4 किलो वाट है। तो कह रहा है determine the COP of the heat pump and compare it with the COP of the reversible heat pump operating between the reservoir at the same two temperature. कह रहा है कि सबसे पहले इसकी COP निकालें, देन जो था आप reversible, reversible heat pump की COP आप फाइंड आउट करें, जो कि दोनों जो होता है वह सेम टेम्परेचर पे ही ऑपरेट हो रहा है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले क्या हो रहा है कि आपका जो है यह क्या है, heat pump है, ठीक है, यह heat pump है। और heat pump को जो होता है, यह heat pump जो होता है आपको जो होता है लो टेम्परेचर से, देखिए लो टेम्परेचर से मीन्स यह आपका एटमॉस्फेयर है, ठीक है, एटमॉस्फेयर जो कि आपका 0 डिग्री सेल्सियस पे है। तो अब अगर 0 डिग्री सेल्सियस देन इसको केल्विन में कन्वर्ट करने के लिए 273 ऐड करोगे तो आपका क्या हो जाएगा, केल्विन हो जाएगा, ठीक है। जब क्या कर रहा है कि जो आपका heat pump है, heat pump जो है वह लो टेम्परेचर से क्या कर रहा है, हीट को ले रहा है, एंड देन जो था हाई टेम्परेचर ड्वेलिंग जो है, ड्वेलिंग को दे रहा है, ठीक है। आपका यह क्या है, ड्वेलिंग है या रूम है, ठीक है। और रूम को जो कितना डिग्री टेम्परेचर मेंटेन रखना है आपको जो होता है 23 डिग्री सेल्सियस। देन इसको आप केल्विन में करोगे, देन 273 ऐड करने पर यह क्या आएगा, 296 जो होता है केल्विन होगा, ओके।
और इसको जो था इतना टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए इसको कितना हीट जो था पर आवर प्रोवाइड करना पड़ेगा, एक घंटा में three into ten power four जो kilo joule per hour heat इसको प्रोवाइड करनी पड़ रही है। और इसको प्रोवाइड करने के लिए वो हम मुझे जो था वर्क कितने पावर कितना दिए देना पड़ रहा है आपको, जो था पावर जो था फोर किलो वाट पावर देनी पड़ रही है, ठीक है। तो बता रहा है, पूछ रहा है कि इसकी COP बताओ। तो सबसे पहले COP जो था है, COP ऑफ जो होता है heat pump, मतलब heat pump एक्चुअल का, यह एक्चुअल का निकालना है, ठीक है। तो एक्चुअल का निकालने के लिए क्या होता है, Q one, Q one rate by जो होता है, इसमें डब्लू कितना हम इसमें पावर इनपुट कर रहे हैं वह हो गया, ठीक है। तो क्यू वन कितना हो गया आपका, क्यू वन जो तो यहाँ पर three, three into ten power four हो गया, लेकिन यह किलो जूल पर आवर है, किलो जूल पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए इसको क्या करेंगे, देन इसको जो होता है आपको छत्तीस सौ से डिवाइड करनी पड़ेगी। एंड देन पावर कितना प्रोवाइड की जा रहा है, four watt, four kilo watt, then four से आप डिवाइड करोगे, देन आपका जो, जब इसे सॉल्व करोगे तो आपका जो COP आएगा कितना आएगा, two point zero eight C O P आएगा, एक्चुअल COP आएगा, किसका, heat pump का, heat pump का आपका एक्चुअल आएगा, ठीक है। लेकिन अगर इसी को सेम जो टेम्परेचर, टेम्परेचर कितना ट्वेंटी थ्री डिग्री सेल्सियस है और जो होता है आपका जो एटमॉस्फेयर है वह जीरो डिग्री सेल्सियस है, जीरो डिग्री सेल्सियस पे है, तो बता रहा है कि अगर आप रिवर्सिबल COP यूज करते हैं, तो अगर रिवर्सिबल जो था COP यूज करते हैं heat pump का, तो उस समय जो था COP क्या आएगा, यह तो आपका क्या हुआ, यह एक्चुअल केस में आया टू पॉइंट एट आया, बट रिवर्सिबल केस के लिए, रिवर्सिबल निकालने के लिए यहाँ पर हमको टेम्परेचर से लिखना है, टेम्परेचर क्या टी वन बाई जो होता है T one minus T two, मतलब हायर बाई तो उसका higher, higher by higher minus lower, मतलब हायर बाई और टेम्परेचर डिफरेंस, हायर कितना आपका, आपका जो है टू नाइन सिक्स केल्विन, मतलब ट्वेंटी थ्री डिग्री सेल्सियस था, और ये टू नाइन सिक्स माइनस होता है टू, टू जो था टू सेवन थ्री, ठीक है। देन जब आप टू नाइन सिक्स बाई जो होता है ट्वेंटी थ्री, जब आप इसे सॉल्व करोगे तो आपका आएगा ट्वेल्व पॉइंट एट सेवन जो होता है, मतलब एक्चुअल का जो COP है वह कम है देन किससे, रिवर्सिबल का। रिवर्सिबल का जो COP है ट्वेल्व पॉइंट एट है, बट उसी का जो तो सेम टेम्परेचर पे ऑपरेट हो रही है, बट उसका जो जिस से हीट ले रहा है एंड वर्क प्रोवाइड की जा रही है उसकी जो COP एक्चुअल का COP two point zero eight है। तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, इसका टू है, इसका ट्वेल्व पॉइंट एट एक्चुअल, बट यह रियल लाइफ में एग्जिस्ट नहीं कर, बट यह रियल लाइफ में एग्जिस्ट करता है, ठीक है, एक्चुअल। ओके, थैंक यू। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे देन लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Okay, thank you.